हलो दोस्तों जैसा कि आप यहां पर देख रहे हो कि इस question में दिया हुआ है कि निमलिखी संख्याओं का HCF ग्याद करने के लिए यूकलीड विभाजन एलगोरिथम का परियोग कीजिए ठीक है हमें यहां पर क्या करना है यूकलीड विभाजन एलगोरिथम का परियोग करके इनका HCF ग्याद करना है ठीक है तो हम पहला लेते हैं उसे हल करते हैं ठीक है तो हम पहले question में दे रखा है एक्सोब पैटीस और दोसब पच्चीज ठीक है तो हम यूकलीड विभाजन एलगोरिथम क्या करते हैं जो बड़ा संख्या होता है उसमें छोटे संख्या से भाग देते हैं तो यहां पर बड़ा क्या है दोसब पच्चीज है तो दोसब पच्चीज में क्या करेंगे 135 से भाग देंगे, ठीक है, तो 135 से ये भाग देंगे, तो ये कितने बार में जाएगा, ये 1 बार में जाएगा, ये 135 हो जाएगा, ठीक है, अब घटाएंगे तो 5 में से 5 घटेगा, 0, और ये 2 हैती सासी लेगा, तो ये 12 हो जाएगा, 12 में से 3 घटेगा, कितना हो जाएगा, 9 हो और यह कितना हो जाएगा एक मैसे घटेगा जीरो अथार्थे किसील हो गया अब उसके बाद कहा यह ऊपर से आ जाएगा एक सो chamado कितने बार कि वर में यहां हो जाएगा अब एक बार में मचया हो जाएगा नभे ठीक है तो यह आग तब तक करते हैं जब तक इस तरह भी लिख सकते हैं जो यहाँ पर दो सब पचीस था दो सब पचीस उसको लिख सकते हैं बराबर 135 गुने 1 पलस 90 ठीक है उसी परकार यह जो 135 आया फिर उसको लिख सकते हैं 90 गुने 1 पलस 45 फिर उसके बाद यह जो आया हमारा 90 उसको लिख सकते हैं 90 बराबर तो यह क्या हो जाएगा तो यह हो जाएगा हमारा 45 गुने 2 पलस 0 ठीक है तो यह हम प्रोसेस तब तक ले जाते हैं जब तक कि सेस्पल 0 ना जाए तो जो अंतिम भाजक होता है वही क्या होता है वही ACF होता है तो इसमें भाजक कौन है हम जानते हैं कि भाज यह बराबर क्या होता है तो भाज यह बराबर होता है भाजक गुने भाग फल भाजक गुने भाग फल पलस सेस फल ठीक है यहां सेस तो यहां पर अंतिम भाजक क्या है 45 है तो इसलिए ACF यहां पर क्या हो जाएगा 45 हो जाएगा ठीक है था हम यहाँ पर लिख सकते हैं इसलिए ACF of 135 and 225 equal to क्या हो जाएगा यह हो जाएगा 45 ठीक है जिसका ACF कितना आ गया 45 आ गया इसी परकार अब हम दुसरे का देखेंगे दुसरा क्या है 196 और दुसरा है 196 और 38,220 38,220 है ठीक है तो यह हो जाएगा अब हम क्या करेंगा बड़ी संख्या में छोटी संख्या से भाग देंगे तो यह है 38,220 और उसमें भाग देंगे किसे 196 से तो यह हो जाएगा 196 ठीक है यो कितना हो जाएगे 196 से अब थो बार में ले जाते हैं तो यो कितना आ जा रहा है हमारा दो पर से आ गया है 2 अब ये कितने बार में जाएगा तो 196 को यदी हम 7 बार में ले जाते हैं तो 1372 196 को यदि 9 बार में ले जाते हैं तो ये 9 बार में हो जाएगा ठीक है तो ये हो जाएगा हमारा 12 में 4 घटेगा 8 15 में 6 घटेगा 9 7 में 7 घटेगा 0 अथारते केंसिल 1 में से घटेगा 0 ये भी केंसिल हो गया ठीक है तो 98 आगया अब उपर से क्या आएगा 0 अब ये कितने बार में जाएगा तो ये जाएगा हमारा 198 गुने हम ठ्राई करते हैं कितने बार में चार बार में चार बार में कितना आगया साथ सो बानबे पाच बार में देखते हैं तो यह आ रहे हमारा नो सो नबबे मतलब पाच बार में ज्यादा होगया ठीक है तो यह चार बार में ले जाएंगे तो 198 गुने 4 कितना 792 होगा तो यह 4 बार में जाएगा 792 ठीक है तो 10 में से 2 घटेगा 8 अब यह 7 होगे इसासी लेगा तो 17 तो 17 में से 9 घटेगा कितना होगा 8 और 8 मिट 7 जाएगा 1 हो जाएगा ठीक है अब उसके वाद क्या करेंगे भाग का काम हम तब तक करते हैं जब तक स तो 0 ना जाए तब इसको हम क्या बनालेंगे भाजे बनालेंगे 196 को तब यह हो गया 188 ठीक है 188 अभी कितने बार में जाएगा तो दो बार में गया 16 18 में 16 घटेगा 2 और उपर से आगए 8 तो ये हो जाएगा 3 बार में क्या होगा 24 तो कितना बचा 4 तो अब उपर से 8 आ जाएगा ठीक है ये 8 हो गया हमारा ये वाला आठ जो अब ये क्या बन जाएगा भाज ये बन जाएगा तो चार से कितने बार में जाएगा दो बार में आठ आ जाएगा तो आठ में से आठ खटेगा जीरो ठीक है तो हम यहाँ पर लिख सकते हैं युकलिट विवाजन एल्गोरिस्थम को नसर क्या हो जाएगा यह 38 जो 220 ह इसको अंबलीक सकते हैं 194 इसको अंबलीक सकते हैं 196 गुने 194 प्लस और सेस्वल कितना आया था तो सेस्वल आया था हमारा 188 तो यह हो गया 188 ठीक है अब फिर यहाँ पर जो 180 फिर उसके बाद जो 196 था 196 उसको लिख देंगे हम 188 गुने 188 गुने 1 प्लस एट ठीक है फिर उसके बाद यह हो जाएगा हमारा 188 को हम यहाँ पर लिख सकते हैं 8 गुने 23, 8 गुने 23 प्लस 4 फिर उसके बाद यह हो जाएगा हमारा 8 को हम यहाँ पर लिख सकते हैं 4 गुने 2 प्लस 0 ठीक है तो जो अंतिम भाजक होता है वही क्या होता है अंतिम भाजक अंतिभाजक क्या है चार है यह तो चारी क्या होगा एक है अब यहाँ पर तीसरा देखते हैं 866 और 205 ठीक है तो हम क्या करेंगे जो सबसे बड़ा संख्या है 866 उसमें भाग देंगे किसे 205 से तो यह कितने बार में जाएगा तो यह जाएगा हमारा दो बार में तीन बार में देखते हैं कितना आता है तो दो सब पच्पन गुने अगर 3 करते हैं तो यह हो जाएगा 700 पैसाट तो यह 3 बार में ही सही जाएगा ठीक है हम इसको 3 बार में ले जाते हैं 3 बार में यह हो जाएगा 700 पैसाट तो 7 में से 5 घटेगा 2, 6 में से 6 घटेगा 0, 8 में 7 घटेगा 1 ठीक है अब उसके बाद ये दो सो पच्पन यहां आ जाएगा तो अब ये कितने बार में जाएगा दो बार में ये हो जाएगा दो सो चार पांच में चार घटेगा एक ये हो गया पांच में जीरो घटेगा पांच अब दो में से दो जाएगा जीरो अथारत केंसील हो गया ठीक है अ अब उपर से क्या आएगा 102, अब ये कितने बार में जाएगा, दो बार में क्या हो जाएगा, 102 हो जाएगा, तो 102 में से 102 घटेगा क्या बचेगा से सफ़ल, 0, तो युक्लिट भी भाजन इल्गोरिथम को अनुसार हम लिख सकते हैं, 866 को हम क्या लिखेंगे, ये लिखेंगे 205, गुने 3 प्लस, 102, और ये जो 205 है यहाँ पर, उसको हम लिख सकते हैं, 102 गुने 2, प्लस, 51, और जो यहाँ पर, 102 है उसको हम लिख सकते हैं, 152, प्लस, 0, ठीक है, तो जो अन्तिम भाज़क होता है, वही क्या होता है, इसलिए यहाँ पर इन दोनों का SCF क्या हो जाएगा 800-666 और 255 का तो अंतिम भाज़ा की SCF होता है तंतिम भाज़ा की यहाँ पर क्या है 51 तो 51 ही यहाँ पर क्या हो जाएगा इन दोनों का SCF हो जाएगा तो दोस्तों इस question में हमें तीन पार्ट दिये हुए थे सभी का हमें युक्लिड विवाजन इल्गोरिथम का परियोग करके SCF ग्याद करना था जो कि हमने एक एक करके ग्याद किया तुमीद करता हूँ समझ में आया होगा थेंक्यू